अगर आप UP के मेरट के रहने वाले हैं और आसपास कूड़े के धेर से परिशान हैं तो ये खबर आपके लिए होने वाली है क्योंकि मेरट के नगर निगम प्रशाशन ने मेरट को स्वच रखने का सपना देख लिया है जिसके लिए प्रश्वाशन ने पूरी तरह से कमर कसली है और ये कैसे होगा इसका खाका भी तयार कर लिया गया है आपको बता दें कि अब मेरट नगर निगम छेतर में वटसप से कूड़ा उठेगा मेरट नगर निगम के नगर आयूक डॉक्टर अमित पालश्वर्मा ने आउ साथ मिलकर देखे सच मेरट का सपना अभियान शुरू किया है इस अभियान के तहद एक वटसप नंबर 8395881826 जारी किया गया है आपके घर या दुकान या मोहले में कहीं भी सफाई होने के बाद कूड़ा पड़ा रह गया है या कई दिन से सफाई नहीं हुई है तो आप वहां की फोटो और एड्रेस के साथ वर्टसप पे शिकायर करेंगी इसके बाद वो जानकारी सफाई निरिक्षक को भेजी जाएगी और सफाई निरिक्षक की जिम्मेदारी होगी कि वो इस स्थान की सफाई कराएगा और सफाई के बाद नगर निगम उस जानकारी को गुरुप ने शेयर करेगा गोर तलब हो कि इस अभियान के बारे में सुनकर आपको अजीब सरूर लग रहा होगा पर ऐसी शुरूआत सच में की गई है इस अभियान के खासियत ये होगी कि 24 घंटे में प्रशाशन को पूड़ा साफ करना होगा यदि ऐसा नहीं किया गया तो फिर नगर आयुक प्रमोद कुमार संबंदित अधिकारी और करमचारियों से समधान ना होने पर जबाब लेंगे और उसके बाद नगर आयुक डॉक्टर अमित पाल शर्मा खुद मौके का निरिक्शन करेंगे इस अभ्यान का मकसद यही है कि ये पता चल सके कि शहर में कौन सी जगा ऐसी है जहां से कूड़ा नहीं उठ रहा है और कौन अधिकारी इसमें लापरवाई कर रही है हाला कि ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि ये अभ्यान कितना शक्षम साबित होता है इसी तरह कि तमाम बड़ी खबरों से जुड़ा रहने के लिए The Ground News को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना पिलकुल न भूलो Bureau Report The Ground News